भांज एक रुला देने वाली कहानी 14 साल की उम्र में जब खेलने कूदन की उम्र होती है तब रिस्ता हो गया उस समय में सभी की लड़कियां 12-13 बस में ही ब्याह दी जाती थी साधी का मतलब भी नहीं पता था बस ये सोचकर खुस होते थे कि नए नए कपड़े मिलेंगे मात ही नहीं तो पिताजी ने बस जो थोड़ा सा घर का काम काज सिखाया वही आता था साधी का दिन आया और बस सारी रस्मों के बाद बिदाई का वक्त भी आ गया रोते रोते डोली में बैटकर ससुराल पहुच गई इतनी आलिसान हवेली देखकर मन ही मन बहुत खुस हुई तब ही सासु मा की आवाज आई अरे जल्दी से कलस लाओ बहु आ गई है और मैंने गुंगट की आर से अपनी सास को देखा आखों से एकदम सक्त मिजाज की लग रही थी मुझे सच मानो थोड़ा डर गई थी उन्हें देखकर सारी रसमें खत्म होते होते रात हो गई थी विस्तर पर लेड़ते ही नीद आ गई सुभा सुभा नौकरानी ने आकर जगाया था कि चलो रसोई बनाने की रसम है तैयार होकर रसोई में गई और खीर बनाई सबने तारी भी की पसासुमा ने कभी निकाल दी साथ ही साथ हिदायत भी दे दी कि अब बच्पन छोड़कर कुछ काम कास सीख लो पंद्रह दिन बाद मेरे पती को भी होस्टल जाना था क्योंकि वहे तब बीए कर रहे थे खेर अमर भी होस्टल चले गए और मैं अकेली रह गई अपनी सास अससुर के साथ पढ़ती बीच बीच में अमर चिठ्थी लिखते थे पर पहले सासुमा थी बाद में मेरे पास आती थी उम्र कम होने की वज़े से इतना फर्क नहीं पड़ता था मेरे अकेलेपन का साथी था आम का पेड़ हाँ वहीं आम का पेड़ जो हवेली के पीछे के आंगन में लगा था उस आम के पेड़ के नीचे एक कच्ची मिट्टी का कमरा भी बना हुआ था पर वो पेड़ फल नहीं देता था इसलिए सारे हवेली वाले उस पेड़ को बांच कहते थे पर मुझे न जाने क्यों उस पेड़ से बहुत प्यार था जब काम से निर्वित होकर कुछ फुरसस के पल मिलते थे तो एक वही पेड़ मेरा साथी होता था उसको देखते हुए मैं अपनी सारी ठकान भूल जाती थी दो साल बीत गए और मैं सोले की हो गई अमर की भी सनातन की पढ़ाई पूरी हो गई थी आज अमर बापस आ रहे थे सासु मा सुभह से ही तैयारियों में लगी हुई थी खुद की ही रसोई में जाकर सारा जायजा ले रही थी मैं भी बहुत खुश थी कि अम मुझे अकेले नहीं रहना पड़ेगा सोला सिंगार के साथ मैं पूर इस्तिरी की तरह महसूस कर रही थी आज मांग का सिंदूर कुछ अलग ही लालीमा के लिए हुआ था सायद वह लालीमा मेरे चहरे पर भी दिख रही थी तब ही तो मेरी सास ने मुझे कहा कि जा अपनी नजर उतरवा ले अमर आ गए हैं हवेली की हलचल से पता चल गया था मुझे खाने पीने से निर्वित होकर सब आराम करने चले गए अमर भी कमरे में आ गए थे और मैं बस सर्म से लाल हुई जा रही थी तब ही अमन ने मुझे तोफे दिया एक सुन्दर लाल साड़ी पर मेरे लिए तो अमर का बापस आना ही सबसे बड़ा तौफ़ा था हमने धेर सारी बाते की जिन में कुछ सिकायते थी कुछ प्यार था समय बीटता गया और दो साल कैसे बीट गए पता ही नहीं चला अमर और मैं एक दूसरे के साथ बहुत खुस थे एक दिन अचानक पता चला की मेरे पिताजी बहुत बिमार है अमर मुझे लेकर तुरंत रवाना हो गए पिताजी मुझे देखकर बहुत खुस हुए जैसे मेरे लिए ही अपनी सांसों को रोका हुआ था और फिर मुझे अमर के हवाले कर के वो इस दुनिया से चले गए भीगी आँखों से अपने पिताजी को विदा किया अब मेरा सब कुछ अमर और उसका परिवार ही था समय गुजरता गया और अमन ने अपनी लौकी पढ़ाई भी पूरी कर ली और अव्व सरकारी बकील कहलाने लगे थे पर भगवान ने मुझे अभी संतान सुख नहीं दिया था अभी तो सासुमा दवी जुआन में बोलती थी पर धीरे धीरे उन्होंने अपना रुक कड़ा करकर लिया अमर भहुत ब्यास्त रहते थे अपने काम में सो वो मेरे पीछे सारा दिन पड़ी रहती धीरे धीरे सारे गाउं में ये बात प्हल गई की हवेली की बहु बांज है तीर की तरहे चुपता था ये सब्द पर कुछ कह नहीं पाती थी सिर्फ आशूं से दिल हलका करती थी अमर मुझे दिलासा देते थे पर लोगों का ब्यावार अंदर ही अंदर मुझे खोकला कर रहा था अभी मेरी उम्र ही क्या थी सिर्फ 19 साल और लोगों ने मुझे बांज बना दिया बच्पन से ही सरीर से दूबली पतली थी मैं फिर मा के मन्ने के बाद ठीक से पालन पोसण भी नहीं हो रपाया था एक दिन अमर जब दुभैर के खाने पर घर आये तो सासुमा ने फरमान सुना दिया कि हम अमर की दूसरी साधी करेंगे उफ इतना बड़ा धोका अमर कैसे दे सकते है मुझे नहीं ऐसा नहीं हो सकता है बत्ती बुझा दो मुझे सोना है अमर कुछ बात करनी है आपसे मैं ठक गया हूँ दानी मुझे सोने दो अमर क्या आप दूसरी साधी करेंगे दानी मैंने कहा ना सोने दो मुझे ठक गया हूँ मैं तुम सब लोगों की चिक चिक सुनते सुनते उधर मां है और इधर तुम परेशान हो गया हूँ मैं मन करता है आत्मत्या कर लूँ नहीं अमर ऐसा मत कहिए धानी ने अमर के मुह पर हाथ रखते हुए कहा आपके अलावा अब कौन है मेरा धानी करवट लेकर सारी रात आशु बहाती रही और जब सुबह उठी तो एक टूटी हुई औरत बनकर जो मजबूर होकर हर चीज से समझोता कर लेती है सारी रात यही सोचती रही कि सायद अमन ने भी मौन सुविकिर्टी दे दी है दूसरी साधी के लिए पर उसे ये कहां मालूम था कि उसकी माने किस हद तक उसे मजबूर किया है दूसरी साधी के लिए एक महीने के अंदर ही अमर की दूसरी साधी गैंदा से हो गई गैंदा अमर की मा की दूर के रिस्तिदार की बेटी है धानी अपना सामान उस पीछे वाले कमरे में रख ले आज से गैंदा इस कमरे में रहेगी अमर के साध सासुमा ने हाथ नचाते हुए कहा कैसे छोड़ दूँ ये कमरा नहीं ये मेरा कमरा है जिसे जहां जाना है जाए पर फिर खयाल आया कि जो ब्याहकर इस घर में लाया था जब वही मेरा नहीं है तो ये कमरा कैसे मेरा हो सकता है ऐसा सोचते हुए आँखों में आँसुओं का सेलाब उमड पड़ा सिंदूर की डिपी और कुछ कपड़े लेकर उस कच्ची मिट्टी के कमरे की तरफ बढ़ गई सामान एक कौने में रखकर खिर्की पर बैठ गई और उस आम के पेड़ को देखते हुए उसको निहानने लगी इसे कुछ कम हो जाएगा किसमत कहूं या कुछ और की आज मेरी हालत भी इस पेड़ की तरह हो गई है अकेला बे सहारा जैसे ये अभी तक अपने अस्तित्व को बचाने के वें सफल रहा है क्या मैं इसकी तरह आडिंग और मजबूत रह सकूंगी या फिर किसी कमजोल लता की तरह मुर्जा जाओंगी और अपना अस्तित्व खो दूंगी नहीं ऐसा नहीं होगा मैं मजबूत रहूंगी जब ये बेजवान पेड़ सब से लड़ सकता है तो मैं क्यों नहीं अपने बिचार शंकला से बाहर आते ही मैंने अपने आपको समभाला और हर इस्तित्व से लड़ने के लिए तैयार किया दिन गुजरते गए और मैंने घर के कामों में अपने आपको व्यस्त कर लिया अपनी कोठरी के आसपास खूब सारे पेड़ लगाए और बाकी बचे हुए समय में उन पेड़ों की देखवाल करने लगी साथ ही उस आम के पेड़ की खास देखवाल करती थी गैंदा एक सुर्जी हुई लड़की है वो जब भी मुझसे बात करने के लिए आती मेरी सासुमा उसे बहाने से बुला लेती अमर पहले से भी ज़्यादा व्यस्त रहने लगे थे मुझसे बात तो करते थे पर एक पस्तावा हमेशा उनकी आँखों में दिखता था सायद मेरी हालत देखकर बुरा लगता था उन्हें पर मा के खिलाफ जाने की हिम्मत नहीं जुटा पाते थे गैंदा ने दिन से खुसी से गुजर रहे थे और मेरे दिन बस गुजर रहे थे और देखते ही देखते वो दिन भी आ गया जब गैंदा ने खुस खबरी सुना दी कि वो मा बनने बाली है पूरी हवेली में त्योहार जैसा माहौल हो गया सारे नौकरों में तोफे बाटे जाने लगे मैं भी बहुत खुस थी कि चलो अच्छा है अब घर में एक नया भी महमान आएगा सायद मेरी जिन्दकी का सुनापन गैंदा बहुत कमजोर थी और उम्र भी 16 साल उसे बहुत तकलीफ होती थी अब सासुमा का आदेश था कि उसकी अच्छे से सेवा की जाए जिससे कि उसकी कमजोरी दूर हो सारी देखवाल के बाद भी गैंदा का बजन कुछ खास नहीं बढ़ रहा था एक दिन चिंतित होते हुए मैंने अमर से कहा भी कि गैंदा को सहर में किसी अच्छे डाक्टर को दिखा लाओ पर सासुमा ने यह कहकर मना कर दिया कि हमारे भी बच्चे घर पर हुए हैं और अमर की वही पुरानी आदत की अपनी मा के खिलाफ वो जा ही नहीं सकते थे एक दिन गैंदा की तवियत कुछ खराब होने लगी उसकी सांस बहुत फूल रही थी घबरा कर मैंने गाओं के बैज जी को बुलवा भेजा बैज जी ने आकर कुछ दवाईयं दी और खून की कमी भी बताई और जब मैंने अमर को ये सब बताया तो सासुमा ने मुझे गैंदा से दूर रहने का आदेश दे दिया यह कहकर की एक बांच की छाया भी नहीं पढ़नी चाहिए गैंदा पर खैर मुझे गैंदा से दूर कर दिया गया और मैं फिर से अपनी कोठरी में केली सारा दिन बंद रहने लगी सरावा सुन में आंगन की तरफ भागी देखा तो गैंदा के प्रशव का समय आ गया था गाउं की बूरही औरतं और दाईयों को बुलाया गया पूरी हवेली में हलचल का महल था मैंने अमर की तरफ देखा बहुत डरे हुए लग रहे थे मौन के पास गई और उन्हें थोड़ा देरे रखने को कहा थोड़ी देर में ही बच्चे की किलकारी गूंजने लगी हम सभी की खुसाई का ठिकाना नहीं रथा पर तभी काकी ने बाहर आकर बताया की गैंदा की कमजोरी और खुन की कमी के कारण वो गैंदा को बचा नहीं पाए बेटी को जन्म देते ही गैंदा का देहान थो गया हाए पोते का मुह नहीं देख पाई मैं अब कैसे मेरा वंस चलेगा सासु मा का बिलाप सारी हवेली में गूंज रहा था उस छोटी दूद मुहे बच्ची को देखकर मेरा कलेजा मुह को आता था ऐसा लगता जैसे वो मैं हूँ मैंने उसे कलेजे से लगा के रखा जिनकी मा नहीं होती वो बच्चे कुछ जादा ही समझदार होते हैं सायद जराब ही परेसान नहीं करती थी वो मुझे बस दूद पीते ही सो जाती थी सासुमा का वही राग चलता रहता कि लड़कियों से बंस नहीं चलता है पर अब सायद किसी को फर्ग नहीं पड़ता था अमर अब पहले से खुस रहने लगे थे ओपिस से आते ही मेरे कमरे में आते और गुडिया को खिलाते हवेली में छोटी सी पूजा रखवाई है मैंने पंड़जी के आते ही सासुमा से प्रश्ण किया कि क्या मैं जीते जी पोते का मुँ देख पाऊंगी और पंड़जी ने उसके लिए कुछ ग्रह सांती के उपाए बताए सासुमा चल दी पंड़जी को हवेली दिखाने और सारी हवेली की सुद्धी कराने मेरी कोठरी के पास भी गई और पंड़जी को वो बाँज पेड भी दिखाया पेड देखते ही पंड़जी का मुह बन गया और उन्होंने कहनत सुरू कर दिया कि ये इसी मनुस पेड की बज़े से हमारे घर में बेटा नहीं है जितनी जल्दी हो सके इसे कटवा दो अम मेरे बरदास्त की हद हो चुकी थी मैंने अमर की तरफ देखा पर मुझे नहीं लगा कि वो मना करेंगे और सासुमा ने तुरंत नौकरों को भुला लिया कि आज इस पेड को काट ही डालो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं कैसे अपने सुक दुख के साथ ही को बचाओं जैसे ही वो कुलहारी लेकर पेड काटने आगे बढ़े लगे मैं फुर्ती से भाग कर उस पेड से लिपट गई और बिंती करने लगी कि पेड को मैं रोती जा रही थी पर किसी को तरस नहीं आ रहा था तभी किसी ने मुझे खीच कर धक्का दिया और मेरे सिर पत्थर में से टकरा गया सिर से खून की धार निकल रही थी यह देखकर अमर से रहा नहीं गया और उन्होंने सब को वहां से हटा दिया और तुरंत मुझे अस कि उसाय डाक्टर साहईबा सामने खडी थी और अमर को कुछ समझा रही थी और उनके चहरे से पता चल रहा था कि उन्हें अपने किये पर अफसोस है डाक्टर क्या अब हम इसे घर ले जा सकते हैं अमर ने पूछा हां अब आप इनहें ले सकते हैं पर खयाल रखिएगा कि अब ऐसा दोवारा ना हो क्योंकि ऐसी हालत में ऐसा गिन्ना ठीक नहीं होता है ऐसी हालत डाक्टर क्या हुआ है इसे अमन ने घवराते हुए डाक्टर से पूछा अरे आप लोगों को पता नहीं है अब ये मा बनने वाली है तो इनका दूसरे को देखे जा रहे थे और मैं तो बिल्कुल यकीन नहीं कर पा रही थी सासुमा की आँखों में पस्तावे के आँसु थे मेरे सर पर हाथ हरक कर बस इतना ही कह सकी कि मुझे माफ कर दो और मैं मुस्कुरा कर उनसे लिपट गई जैसे मैं अपनी मा से लिपटी हूँ पूरे नोह मैंने मेरी सासुमा ने मेरा बहुत ख्याल रखा और मैंने उस पेड का आज मेरी ड्रिवरी हुनी थी सासुमा समय से मुझे अस्पताल ले गई ताकि जो गलती उन्होंने गेंदा के समय की थी वो अब ने हो बंधाई हो आपके पोता हुआ है नर्स ने सासुमा को ख़वर सुनाई और सासुमा ने हाथ से अंगूठे निकाल कर नर्स को दी वो खुस थी पर इस बजह से नहीं की पोता हुआ है बलकि इस बात पर की मैं बिल्कुल ठीक हूँ हवेली में धूम धाम थी सब खुस थे कि हमारा परिवार पूर्ण हो गया था बेटी और बेटे के आने से और एक खुसी कहीं और भी पनप रही थी वो उस आम के पेड में फल आ रहे थे सायद हम बहुत जल्दी चिंता करने लगते हैं फल मिलने की हर चीज का एक समय होता है कुपोसित सरीर हो या पेड दोनों ही फल नहीं देते